आते हैं। हमारी सहयोगी रंजना दुबे लेक व्यू पर मौजूद हैं। लेक व्यू राजधानी का हृदय स्थल है जहां पर लोग सुबह से ही पहुंच रहे हैं। तो रंजना, जरा लेक व्यू की तस्वीरें बताइए, क्या कुछ वहां का माहौल है, लोगों में किस तरह का उत्साह है? और हमारे सहयोगी संतोष कृष्णानी भी हमारे साथ बने हुए हैं, हम उनसे भी जुड़ेंगे, लेकिन रंजना पहले आपके पास चलते हैं।
जी बिल्कुल, रात भर नए साल का सेलिब्रेशन हुआ और अब सुबह से ही लोग नए साल के जश्न को मनाने के लिए बोट क्लब पर पहुंचे हैं। आप देखेंगे कि लेक व्यू पर लोग जो मौसम है उसका आनंद तो ले रहे हैं, संग संग अपने पूरे परिवार के साथ जो नया साल है उसको एंजॉय भी कर रहे हैं। और ये एक ऐसा जगह है जहां पर लोग ना अपने पूरे परिवार के साथ पहुंचते हैं और अपने ये जो क्वालिटी टाइम है इसको बिताते हैं। तो आज नए साल का पहला दिन है, मंदिरों में लोग माथा टेक रहे हैं और यहाँ पर बदले हुए जो मौसम है उसको अपने परिवार के साथ एंजॉय भी करें। और इसी तरह से दिन भर आज जो सेलिब्रेशन है वो चलता रहेगा। कहाँ से आप लोग पहुंचे हैं और आज आप वोटिंग भी कर रहे थे और इसी तरह से आज का ये जो सेलिब्रेशन है वो चलता रहेगा
जी, चलता रहेगा। हम सागर से आए हैं, मतलब ये मेरी नाइसीज है, ये सागर से आई है मेरे साथ।
हम लोग स्पेशली
घुमाने के लिए
यस।
भोपाल आए न्यू ईयर सेलिब्रेट करने और सुबह से यहाँ घूमने का अलग ही मज़ा है। पूरा सारा व्यू देख के फॉग फॉग और बहुत अच्छा लगा।
आपको लगा किसी हिल स्टेशन पर आ गए आप?
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, और बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ, नए साल पे लोग हमेशा यहाँ का रुख करते हैं भोपाल का, क्योंकि नेचर के करीब भी आपको जो जाने की कोशिश रहती है वो आप पहुंच जाते हैं, संग संग पीस जिसकी लोगों को चाहत होती है वो भी मिल जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पे सभी है, सुबह से जाओ आप बीच में बोटिंग करने और अलग ही मज़ा है उसका।
नए साल का सेलिब्रेशन बोट क्लब पे लेक व्यू पर अपनों के साथ में।
हाँ, मज़ा आया मुझे बहुत।
तो इसी तरह से सेलिब्रेशन आज चलेगा।
हाँ, पूरे दिन।
आप लोगों ने यहाँ पे बोटिंग तो की, एंजॉय भी किया, और क्या तैयारियां हैं दिन भर? आज शुरुआत लेक व्यू से हुई है।
अब तो मॉर्निंग था तो मैंने कहा पहले बोटिंग कर लो, उसके बाद फिर मंदिर का है, then उसके बाद वन विहार जाएंगे, टेकरी जाएंगे। खैर मैं तो भोपाल से हूँ तो लेक्स घुमाते रहेंगे सबको दिन भर।
हाँ हाँ हाँ, मतलब जो भी आते हैं यहाँ पे घूमेंगे जरूर।
वो कोलार जी, कोलार में रहते तो वहाँ पे वैसे ही नेचर बहुत अच्छा है।
जी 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 जी।
केडी चले जाएंगे, केरवा चले जाएंगे। तो दिन भर का फुल टू प्लान है घूमने का, मस्ती करने का आज।
तो बिल्कुल आप देखेंगे तस्वीरों में कि यहाँ पर ये लोग हैं, संग संग बहुत सारे जो लोग हैं आज सुबह से ही लेक व्यू पर पहुंचे हैं। और जिस तरीके से मौसम ने भी अपना थोड़ा सा रंग बदला हुआ, आप देखेंगे कि लोग यहाँ पर जो वोटिंग है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। और जो हिल स्टेशन पर जिस तरीके से लोग मौसम का आनंद लेते हैं, बदले हुए मौसम के रंग को एंजॉय करते हैं नए साल पर, उसी तरह से कुछ तस्वीरें राजधानी भोपाल में दिखाई दे रही हैं। और ये ना सिर्फ लेक व्यू की तस्वीरें हैं बल्कि राजधानी भोपाल में अलग अलग जो टूरिस्ट प्लेसेस हैं वहां पर लोग आज दिन भर पहुंचेंगे। इसी तरह से जो मस्ती है परिवार के साथ, दोस्तों के साथ, वो इसी तरह से चलती रहेगी और नए साल का ये जो पहला दिन है वो इसी तरह से सेलिब्रेशन के साथ अलग अलग रंगों में दिन भर लोग एंजॉय करते हुए नजर आएंगे।
निश्चित तौर पर रंजना, और अभी सुबह सुबह का वक्त है, थोड़ा से और जैसे ही वक्त बीतेगा यहाँ पर भीड़ भी देखने को मिलेगी और निश्चित तौर पर लोग चाहते हैं कि उनके नए साल की शुरुआत हो, खूबसूरत पलों के साथ हो, बेहतरीन पलों के साथ हो। निश्चित तौर पर राजधानी में ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्लेसेस हैं जहां पर लोग घूमने पहुंच रहे हैं और घूमने अभी और वहां भीड़ भी देखने को मिलेगी। चलिए, लेकिन एक तरफ जहां प्रकृति का आनंद है, दूसरी तरफ आध्यात्म का एक संगम। सीधा हम ले चलते हैं आपको बाबा महाकाल, जहां हमारे सहयोगी मौजूद हैं संतोष कृष्णानी, बाबा महाकाल के मंदिर में मौजूद हैं, मंदिर परिसर में मौजूद हैं। वहां पर क्या कुछ तस्वीरें हैं संतोष, वहां पर दिखाइए, क्योंकि एक तरफ जहां प्रकृति की खूबसूरती में लोग डुबकी लगा रहे हैं, दूसरी तरफ आस्था की डुबकी भी सुबह से ही देखने को मिल रही है। लगातार हम बंसल न्यूज पर कई तस्वीरें भी दर्शकों को लगातार दिखा रहे हैं, तो वहां पर क्या तस्वीरें हैं, वहां की तस्वीरें दिखाइए।
बिल्कुल, हम खड़े हैं बाबा महाकाल के श्री महाकाल लोक में, जहाँ सुबह से ही बाबा महाकाल के जो भक्त हैं कतारबद्ध होकर बाबा महाकाल के दरबार में पहुंच रहे हैं। और खूबसूरती का नज़ारा, जिसे आपने कहा कि प्रकृति का नज़ारा, प्रकृति का नज़ारा तो महाकाल की नगरी में है। ये जो खूबसूरत नज़ारा है श्री महाकाल लोक का है। और आज की बात करें तो सुबह से ही जिस प्रकार ठंड का कोहरा है, कोहरे की चादर ओढ़े हुए हैं श्री महाकाल लोक और महाकाल के भक्तगण। जो जो श्रद्धालु रात्रिकालीन से ही बाबा महाकाल की नगरी में आए और उनका ये कहना था कि नए वर्ष की शुरुआत बाबा महाकाल के आशीर्वाद से है। और ये नज़ारा है श्री महाकाल लोक की खूबसूरती है। और एक जो सरोवर बना हुआ है, सरोवर से होते हुए बाबा महाकाल लोक से होते हुए भक्तों का हुजूम है, जयकारे लगाते हुए बाबा महाकाल के दरबार में पहुंच रहे हैं। और अद्भुत नज़ारा और खूबसूरती का नज़ारा, जिस प्रकार आपने कहा कि प्रकृति के बाद आध्यात्मिक नगरी, हम तो ये कहेंगे प्रकृति की पूरी जो नगरी है वो महाकाल।
बिल्कुल बिल्कुल, आपके पास संतोष आपके पास पहुंचेंगे, लेकिन उससे पहले एक और बड़े